हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों अमिता बच्छन साहब की फिल्म आये थी փंने सुत्रासी में कुली दोस्तों हज की वीडियो में इस सुपर त फिल्म की स्यूटिंड लोकेशिंश के बारें माहिं बताओएंगा तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों लोकेशन नमबर वन की बात करते हैं जब अमिता बचन साब के पिता जी भाज पे जाते हैं तो यह तब का सीन है जो बैग्राउंड में आप देख रहे हैं यह सीन है बॉंबे पोर्ट ट्रस्ट मुंबई का यह वहां पर फिल्म आया गया था उसके बाद लोकेशन नमबर दो आगया है यह आप सीनरी जो देख रहे हैं यह नंदी हिल्स बैंगलोर में हैं यहां पर शूटिंग हुई थी आगे लोकेशन नमबर चार आती है इसी सेम गाने में एकसिडेंट हो गया वाले में इसी गाने में दोस्तों यह जो आप सीन देख रहे हैं यह रामा नगरम है जो बैंगलोर का है आगे बात करते हैं लोकेशन नमबर पांच की यहीं सेम गाना अलग-अलग जगहों पर शूट हुआ था आप जो बर्गद का पेड़ देख रहे हैं यह 400 साल पुराना पेड़ है और यह आज भी है यह वैंगलोर में हैं वहां पर शूटिंग हुई थी इसके बाद लोकेशन नमबर 6 की बात करें दोस्तो फिल्म एक अगे गाना है लंबुजी टिंगुजी जो यह पार्क आप देख रहे हैं आसपास यह कुबन पार्क है वैंगलोर का यहां पर शूटिंग हुई थी उसके बाद आती है लोकेशन नमबर 7 दोस्तो फिल्म एक इस गाना दिखाया गया है जवानि की रेल गाड़ी जिसमें बच्चन साब को एक ट्वाइट रेन में दिखाया गया है दोस्तो इस ट्रेन का नाम है वन्रानी यह मुंबई में है और यह संजे गांधी नैशनल पार्क है बोरीवली में यह वहां पर चलती है तो यह शूट गाया है जो मुंबई में है आप गूगल पर भी सर्च करके देख सकते हैं अब दोस्तों बात करें लोकेशन नमबर 9 की फिल्म गाना है एक सारी दुनिया का बोज हम उठाते हैं वैसे तो फिल्म की लगबग सारी शूटिंग वैंगलोर में होई थी यह जो स्टेशन दिखाय गया है दोस्तों यह बैंगलोर सिटी का रेलवे स्टेशन है वैसे तो पूरे गाने में स्टेशन का नाम नहीं दिखाया गया है लेकिन गाने के कुछ हिस्सों में आप देख सकते हो वैंग्राउंड में कई जगा कंणडभासा में कुछ लिखा हुआ है और एक सीन यह है आ अब मोवी की यह बैंगलोर की लोकेशन्स थी ज्यादा तर तो आई होप दस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद